और आज प्रधानमंत्री Narendra modi ने जम्मू kashmir को 32,000 करोड़ की परियोजनाओं की सौगात दी। इस दौरान पीएम Modi ने एम्स और चिनाब रेलवे पुल का भी उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री ने आईआईटी, आईआईएम के साथ साथ इलेक्ट्रिक ट्रेन की भी सौगात दी। साथ ही जम्मू एयरपोर्ट के नए टर्मिनल भवन और common user facility petroleum depot की आधारशिला भी रखी।
ये चीज़ें हमारे सामने आती रहती हैं कि ये ऐसे कर रहे हैं।
हमने संकल्प लिया है विकसित जम्मू kashmir का। मुझे आप पर विश्वास है, हम विकसित जम्मू kashmir बना करके ही रहेंगे। 70-70 साल से अधूरे आपके सपने आने वाले कुछ ही वर्षों में Modi पूरे करके देगा।
इंडिया के प्राइम मिनिस्टर Narendra modi ने kashmir में बहुत ही कामयाब जलसा किया। Modi हमारा शेर है, शेर है, शेर है, ये नारे वहां पर लगाए गए। और उन्होंने ये भी कहा कि पिछली जितनी भी सियासी पार्टियां थी उन्होंने सिर्फ लूटा है हमें, हमें हमारा हक जो है Modi सरकार ने दिलाया है। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि हमें सही आज़ादी 5 अगस्त 2019 को मिली जब आर्टिकल यहाँ से हटा।
ठीक है जी। सो ये चीज़ें जो हैं ये बताती हैं कि इंडियंस कितने टफ लाइन लेते हैं पाकिस्तान के ऊपर। आप देख रहे हैं, this is a transformation है, ये ट्रांसफॉर्मेशन है।
इस वक्त भारत के, मैं आप Modi साहब की बात कर रहे हैं, मैं पहले भी किसी से बात कर रहा था कि Modi साहब का सबसे बड़ी अचीवमेंट जो है वो अगर गिनी जाए तो वो भारत को नेशनलिज्म का तोहफा देना, ये सबसे बड़ी उनका जो है वो भारत के लिए जो काविश है।
जय हिंद दोस्तों। प्रधानमंत्री Narendra modi जी पहुंचे हुए थे जम्मू kashmir और जम्मू kashmir को इतना बड़ा गिफ्ट दिया, 32,000 करोड़ का तोहफा दिया कि पाकिस्तानी जीडीपी का तो कई गुना ये है ही, साथ ही साथ पूरी दुनिया में यह हेडलाइन बना कि 370 हटने के बाद पहली बार इतनी भारी तादाद में सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो परियोजनाएं हैं वो जम्मू kashmir को गिफ्ट की गई, चाहे वो एम्स हो, चाहे वो इलेक्ट्रिक ट्रेन हो और भी कई सारी परियोजनाएं हैं जिससे जम्मू kashmir के लोकल लोगों को बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है। और दोस्तों जम्मू kashmir अब बहुत तेजी से विकास की तरफ बढ़ रहा है, यही फायदा है। कुछ लोग कहते थे ना कि आर्टिकल 370 35 से हटने से क्या होगा, ये होगा विकसित जम्मू kashmir. दोस्तों जम्मू kashmir के लोग जो आतंक की आग में, मौलानाओं की आग में, जिहाद की आग में जलते रहते थे, खुद ही भी परेशान रहते थे और भारत को भी परेशान करते थे। 370 और आर्टिकल 35 पे हटने के बाद आप लोग देख सकते हैं जम्मू kashmir में कितना प्यार, सौहार्द और कितने प्रेमपूर्ण तरीके से लोग रह रहे हैं। ये हुआ है 370 और आर्टिकल 35 पे हटने के बाद। इतनी भारी लेवल की डेवलपमेंट देखने के बाद जहां पीओके के लोग पाकिस्तानी सेना को मार पिटाई पे लगे हुए कि भाई हमें भारत में जोड़ो, हम भारत के लोग, वहीं पाकिस्तान के जो लोकल लोग हैं वो जल के राख हो गए।
कि kashmir उनसे 50 किलोमीटर पे इतने हाई लेवल की डेवलपमेंट और पाकिस्तानी भूखे नंगे लगे हुए आटे की लाइन में।
और अब बात करते हैं नए जम्मू kashmir की, जिसे स्विट्जरलैंड जैसा पर्यटन केंद्र बनाने की गारंटी अब पीएम Modi ने दे दी है। आज प्रधानमंत्री Narendra modi जम्मू में थे, वहां से उन्होंने सूबे को 32,000 करोड़ की परियोजनाओं के तोहफे दिए।
मैंने सुना है शायद इसी हफ्ते ये 370 को लेकर के कोई फिल्म आने वाली है। मुझे लगता है आपका जय जयकार होने वाला है पूरे देश में।
ये बहुत बड़ा कदम आज उठाया है और मैं मुबारक करता हूँ रेल मिनिस्ट्री को, प्रधानमंत्री को।
मैंने आपको वीडियो दिखाया, हजारों की तादाद में कश्मीरी थे। ये मंजर देख के एज अ पाकिस्तानी क्या कहेंगे आप?
एज अ पाकिस्तानी यही कह सकते हैं कि वो हक पे हैं, जब उनको बेनिफिट्स मिलेंगे तो उन्होंने Modi के नारे लगाने हैं।
सही हो गया।
हमारे यहाँ खाली ख्याली पुलाव ही पकाते हैं बस बातों में, तो और क्या, ख्याली पुलाव ही है।
ख्याली पुलाव पकता है यहाँ पे। अगर kashmir का वीडियो दिखाएं तो पाकिस्तानी कहते हैं 4-5 कश्मीरियों को खरीद लिया होगा भारतीय मीडिया ने, ये तो हजारों की तादाद में थे।
नहीं, 4-5 को ख़रीदना क्यों है? वो लोग आवाम के बारे सोचते हैं, इधर तो आपस में लड़ते रहते हैं, तोशा खाना ये वो। हमने तो Modi की ये भी हिस्ट्री पढ़ी है, वो अपनी NGOs पे लोगों पे लगाते हैं, ना कि अपनी जेबें भरते हैं। kashmir में वो अगर आया है, उसको कुछ बेनिफिट्स दे रहे हैं, कुछ बजट का रखा हुआ है, तो उसके नारे लगाने। इन्होंने क्या दिया है अब तक? कुछ भी नहीं है।
सही बात है
तो इसलिए ये है कि जो बेहतर है उसके हक में वही आवाम को रिलीफ देगा, तो उसके ही वो गीत गाएंगे।
सर। kashmir के हालात पाकिस्तान से बेहतर हैं,
हाँ जी, तो बेहतर होंगे ना, वहाँ पे वो Modi साहब पहुँच गए हैं, यहाँ पे कोई ऐसा बंदा ही नहीं है।
वहां पर Modi पहुंच गया तो हालात बेहतर हो जाएंगे।
तो वो उनको बेनिफिट्स दे रहे हैं ना, बजट अच्छा दे रहे हैं, रहन सहन अच्छा, उनके मामलात बेहतर करेंगे। यहाँ पे कोई ऐसा सिलसिला ही नहीं है, यहाँ तो आपस में लूट मार लगाई हुई है, एक जा रहा है एक आ रहा है, एक जा रहा है, वही लोग हैं, उन्हीं के चक्कर में हम भी पिस रहे हैं और घूम रहे हैं उन्हीं के चक्कर में ही, वही लोग हैं, वही चेहरे हैं।
पिस रहे हैं। वो तरक्की कर रहे हैं सर, वो तरक्की कर रहे हैं और यहाँ पर पूरे पाकिस्तान को 5 फरवरी के पीछे लगाया हुआ है कि जुल्म हो रहा है।
बस ये हम ये 5 फरवरी तो बेफजूल ही बस ऐसे ही छुट्टी मनाते हैं, मना रहे हैं। kashmir को ना कुछ दिया आज तक, ना उनके कोई मसाइल हल किए हैं, ना कोई ऐसा कोई सियासतदान आगे होके सुन सका है। यहाँ के हालात नहीं बदल सके, वहाँ के कैसे बदलेंगे? यह तो एक प्रॉपर बंदा या सोचे सारी आवाम का, वहाँ के लोगों का, फिर ही फ़ायदा हो सकता है ना।
सर जैसे आपने Modi साहब की जो है लीडरशिप की बात की, तो सर कश्मीरी उन पे जान निछावर कर रहे हैं, लाखों की तादाद में वो निकले, कोई खंभों पे चढ़ा, मौलाना लोग आए जिनको उन्होंने घर बना के दिए, उनके बच्चों को रोज़गार दिए। तो यहाँ पर देखें कितना बड़ा फ़र्क होता है। हम तो झूठ के आईना देख देख के ज़िंदा रह रहे हैं।
यही है ना, यहाँ पे कोई बंदा ही नहीं है ऐसा, कोई काबिल बंदा आगे जाए, कोई आगे हो तो फिर ही ना, वो भी कोई देखें।
उसने कदम उठाया, कोई वहाँ पहुँचा ही नहीं है। वहाँ पे उन्हें कदम बढ़ाया, ये नाम बस कश्मीर का बस नाम ही लेते हैं, आगे जाके कोई हौसला देने वाला या उनकी कोई बैक पे कोई भी
हमारा मकसद सिर्फ नाम लेना है, काम उधर हो गया।
नाम लेना है जस्ट, काम उधर हो गया। वो अब काम करके दिखाएंगे ना, अनकरीब वो पूरा ही कब्जा कर लेंगे जो थोड़ा बहुत भी रह गया है।
सर पूरा कंट्रोल्ड है और तरक्की पे तरक्की हो रही है। कश्मीरियों ने हाथों में तिरंगे पकड़े हैं, मैंने भी आपको वीडियो में दिखाया।
तो बस ऐसे ही है ना कि वो तरक्की करता जा रहा है ना हर मामले में, सारी चीज़ों में से हमारे से आगे निकल गया है, हमारे साथ ही आज़ाद हुआ हुआ है।
क्या अब वो कश्मीर आएगा पाकिस्तान के पास?
नहीं, कभी भी नहीं आएगा, कोई ऐसा बंदा ही नहीं जो उसको वापस ले आए, इस काबिल तो भी नहीं।
कोई नहीं है इस 25 करोड़ अवाम में।
नहीं नहीं, कोई ऐसा बंदा नहीं। पाकिस्तान के हालात नहीं ठीक कर पा रहे तो कश्मीर तो फिर दूर की बात है।
सही बात है सर। हमने रोड शो पे यहाँ तक सुना है कि पाकिस्तानी यूथ बोल रही है हमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जैसा हुक्मरान दो।
नहीं, नरेंद्र मोदी वो खैर ये तो नहीं कह सकते, उस जैसा कह सकते हैं, खैर है तो हिंदू ही वो, लेकिन अल्लाह ताला हमें उससे अच्छा काम पे ये है वर्किंग जारी के हमें अच्छा कोई मिले।
नहीं, हिंदू मुस्लिम छोड़े, काम पे बात करें, रिलीजन अपना अपना।
कर रहे हैं। बहरहाल if it is so, India अगर ये मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी रहती है the way we have seen it, continuously macro economic stability है, तो वो कह रहे हैं कि 2050 तक इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रही है। 2050 तक सिर्फ चाइना ऊपर होगा। ये गोल्डमैन सैक्स तो कहता है कि 2075 तक, लेकिन मैं एक और सोर्स देख रहा था, वर्ल्ड इन 2050, जो एक और प्लेटफॉर्म है, वो ये कह रहे थे कि the world in 2050 में ऐसे हो सकती है कि जो ओवरऑल ग्लोबल इकोनॉमिक पिक्चर क्या होगी, ऑर्डर क्या होगा and all that. So doctor Jaishankar जो है वो इस चीज़ों को, इस डाटा को, इन चीज़ों को समझ गया, and I think that's why they believe. So इसीलिए एक वर्ड बोला जाता है कोर्सिव डिप्लोमेसी। रिसेंटली जो अजय बिसारिया साहब हैं, उन्होंने बुक लिखी थी एंगर मैनेजमेंट, जो कि पाकिस्तान में इंडिया के हाई कमिश्नर सर्व करके गए हैं। तो उन्होंने उस बुक में भी यही चीज़ लिखी कि जी हमने कोर्सिव डिप्लोमेसी की, ठीक है। फिर यूक्रेन के हवाले से भी कोर्सिव डिप्लोमेसी थी और ये चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले इंडिया ने अमेरिका से ये कहा कि आपने ये जो 450 मिलियन डॉलर की जो F-16 के हवाले से सेल्स हैं वो क्यों अप्रूव की हैं। अब आप इमेजिन करें, there used to be a time जब पाकिस्तान कहा करता था, अब पाकिस्तान नहीं कुछ बोलता, खामोश रहता है, जो भी इंडिया और अमेरिका करें। मैं समझता हूँ खामोश नहीं रहना चाहिए, बोलना चाहिए, जो भी हो बोलना चाहिए, स्टेटमेंट देनी चाहिए, बात करनी चाहिए कि उससे क्या, हम बड़े फोरम में जाके बात करते हैं। मिसाल के तौर पे मुझे
तो दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जहां जाते हैं उनकी लोकप्रियता देखते ही बनती है। जम्मू कश्मीर में गए थे, लाखों की संख्या में लोग, मतलब जहां जहां कैमरे की निगाहें जा रही थी लोग ही लोग दिख रहे थे, अनंत लोगों का सागर दिख रहा था। क्योंकि दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं ही कुछ ऐसे व्यक्तित्व।
वो हमेशा जनता के कल्याण के बारे में सोचते हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं ये नहीं कहूंगा जो उनकी पार्टी है उनके सभी लोग, जैसे बीजेपी पार्टी है, मैं ये नहीं कहता बीजेपी पार्टी के सभी लोग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जैसे, लेकिन जो मेरे घर के लोग हैं या मेरे आसपास के लोग हैं वो ये नहीं देखते बीजेपी क्या काम कर रही है, वो ये देखते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी क्या काम कर रहे हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की वजह से ही ये जो बीजेपी पार्टी है इसको इतना समर्थन मिलता है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, थोड़ा मैं पॉलिटिकल में बात कर रहा हूँ, लेकिन हाँ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की गारंटी ही है कि इतना समर्थन मिलता है उनके पार्टी को। और क्योंकि उन्होंने डिलीवर भी किया है, उन्होंने जितने वादे किए हैं वो उन्होंने पूरा किया है। उन्होंने कहा था हम राम मंदिर बनवाएंगे, जो रियलिटी है उसे दिखाएंगे, वो हो गया। उन्होंने कहा था हम आर्टिकल 35 है 370 हटाएंगे, वो भी हो गया। पाकिस्तान की औकात वो भी दिखा दी, चाइना की औकात वो भी दिखा दी, दुनिया की 4th largest economy बनने को कहा था वो भी हम बन गए। और क्या चाहिए बताओ आप लोग, ठीक है। तो लगभग लगभग उन्होंने सारी चीजें, सारे वादे पूरे किए हैं, इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की तारीफ पूरी दुनिया में, भारत के कोने कोने में तो होती है और पूरी दुनिया में भी हो रही है। और नो डाउट, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है कि अगली जो टर्म है 5 साल की प्रधानमंत्री के लिए, उस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का ही आना तय है। क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने सेंट्रल लेवल पे काम को डिलीवर किया, मैं स्टेट गवर्नमेंट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, बार बार कहता हूँ, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट्स में मैं कभी कभार देखता हूँ कि सभी पार्टियां सेम है, लेकिन सेंट्रल लेवल पे जो काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया वो अविश्वसनीय है। खास करके भारत की अंतर्राष्ट्रीय छवि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तब्दील की है वो अविश्वसनीय है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा। जुड़े रहे ऐसी वीडियोस के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।